Everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग बात कर रहे हैं textile के अपने लास्ट टॉपिक से, जो है dhulai के बारे में, यानी कि washing एंड स्टेन रिमूवल के बारे में। हम जब भी हमारे किसी फैब्रिक पर कोई स्टेन लगता है, चाहे वो पेन का हो या फिर काजल का हो या लिपस्टिक का हो या फिर आ, किसी भी अदर सब्सटेंस का हो, तो उसको कैसे रिमूव किया जाता है, बेसिकली यही सारी चीजें आपकी dhulai में आती हैं। dhulai के लिए आपको ज़रूरत होती है डिटर्जेंट की। डिटर्जेंट बेसिकली एक केमिकल केमिकली मेड एक कंपाउंड है जिसमें बहुत सारे केमिकल्स को मिलाया जाता है और उसके बाद में आपके किसी पर्टिकुलर फैब्रिक को वॉश करने के लिए, उसके उसके ऊपर से स्टेन्स को हटाने के लिए वो यूज किया जाता है। तो हम बात कर लेते हैं dhulai के बारे में या फिर स्टेन रिमूवल के बारे में, जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। ये मेरे एक प्रैक्टिकल फाइल का पेपर्स हैं जो मैं आपको शो करने वाली हूँ कि पर्टिकुलर आपका जो स्टेन है वो किस तरीके से रिमूव होता है, उसमें क्या क्या आपके मेथड्स यूज किए जाते हैं। जैसे कि प्लेन वाटर से अगर आप वॉश करते हैं तो क्या होता है, जब आप फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से जब उसको क्लीन करते हैं तो क्या होता है, या फिर कोई आप केमिकल्स को जब यूज करते हैं तब क्या होता है। तो इन सारी ही कैटेगरीज में हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेन्स को चेक करेंगे। तो आपको बेसिकली याद क्या रखना है, केमिकल्स याद रखने हैं, किस पर्टिकुलर स्टेन पर कौन सा जो आपका केमिकल है वो यूज होता है, क्योंकि ये आपका मेन है, यही आपसे पूछा जाता है। फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से रिलेटेड बहुत रेयर क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बट हाँ केमिकल से रिलेटेड आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ball ball pen ball pen के बारे में। जो बॉल पॉइंट वाला पेन होता है, अगर आप उसको प्लेन वाटर से क्लीन करेंगे तो it is not clean, वो साफ नहीं होगा। अगर आप फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से करेंगे तो भी क्लीन नहीं होगा, लेकिन आप अगर स्पिरिट से या फिर एमाइलेज एसिटेट से क्लीन करते हैं तो वो क्लीन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको केमिकल का नाम याद रखना है, आपका स्पिरिट या फिर एमाइलेज एसिटेट। ऐसे ही अगर आप पेंसिल की बात करें तो आपके प्लेन वाटर से क्लीन नहीं होगी, लेकिन अगर आप उसको फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन में आ, कर देते हैं, सॉरी जब आप उसको प्लेन वाटर में डालते हैं तो ही वो क्लीन हो जाती है, तो आपके फर्दर जो चीजें हैं उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो पेंसिल का आपका जो स्टेन है वो आसानी से निकल जाता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट फाउंटेन पेन के बारे में। तो ये प्लेन वाटर से क्लीन नहीं होगा, बल्कि आपका फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से क्लीन हो जाता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं लिपस्टिक के बारे में। तो लिपस्टिक जो है वो आपकी प्लेन वाटर से क्लीन नहीं होती है, लेकिन आपकी फाइव परसेंट आपका जो सोप सॉल्यूशन है उससे क्लीन हो जाती है। उसके बाद हम बात करते हैं काजल के बारे में। तो काजल जो है वो प्लेन वाटर से क्लीन नहीं होगा, but five percent soap solution से क्लीन हो जाता है। फिर उसके बाद आप बात करें नेल पेंट के बारे में, तो आपका ये ना तो फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन ना ही प्लेन वाटर से क्लीन होगा, बल्कि ये क्लीन होता है स्पिरिट से। तो इसमें आपको चाहिए स्पिरिट। तो बेसिकली आपने अभी तो दो चीजों में आपने केमिकल कंपाउंड को यूज किया है, वो है एक तो बॉल पेन के लिए और एक पेन के लिए, नेल पेंट के लिए, और दोनों में ही स्पिरिट या फिर एमाइलेज एसिटेट का यूज किया जा रहा है। फिर हम बात करें मेडिसिन के लिए, तो मेडिसिन जैसे आपकी कोई गिर जाती है, कोई आपका सिरप है या कोई अदर आपकी मेडिसिन है, तो वो प्लेन वाटर से रिमूव हो जाती है। रस्ट की बात करें यानी कि धूल जो आपकी जंग होती है, तो वो आपकी वो आपकी प्लेन वाटर से क्लीन ना होके आपके फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से रस्ट यानी कि धूल निकल जाती है। अब आप ये देखेंगे कि किस तरीके का बिफोर एंड आफ्टर चेंजेस आप जो हमने फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन में या फिर केमिकल के थ्रू जो ट्रीट करके किए हैं वो क्या रहे हैं। जैसे आपका ये वन है, ये आप वन नंबर देख रहे हैं, ये आपका बॉल पेन का है, तो ये बिफोर है यानी कि जो आपका स्टेन है और उसके बाद जो washing के बाद स्पिरिट से जो क्लीन किया है वो है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें सेकंड पेंसिल है यानी कि सेकंड नंबर ये डला हुआ है, ये पेंसिल का स्टेन है जो प्लेन वाटर से आपका रिमूव हो गया था। इसी तरीके से आपके आप स्क्रीनशॉट लेके आराम से देख सकते हैं कि आपके क्या रिजल्ट्स आते हैं washing के बाद में। बिफोर एंड आफ्टर का मैंने यहाँ पर आपको पूरा दिखा रखा है कि किस तरीके से केमिकल्स का या फिर आपके फाइव परसेंट सोप सोल्यूशन का इफेक्ट पड़ता है। देखिए five percent soap solution is also a kind of chemical, but आप जब स्पेसिफिकली कोई एक केमिकल यूज करते हैं तब उसको हम अलग से कैटेगराइज करते हैं और अलग से उसको लिखते हैं। ऐसे ही यहाँ हम पेंट की बात करें तो प्लेन वाटर से क्लीन नहीं होता, फाइव परसेंट सोप सोल्यूशन से नहीं होता, बट पेंट आपका स्पिरिट से हो जाता है। ग्रास घास का जो दाग लग जाता है वो प्लेन वाटर से नहीं होता, ना ही आपका ये फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से होता है, बल्कि ये ब्लीच से हो जाता है। जब हम सन सनशाइन में यानी कि सूरज धूप के सूरज की किरणों में से सुखाते हैं तो ये नेचुरली क्लीन हो जाता है। तो ये जो सनशाइन वाली ब्लीच है उसमें क्लीन हो जाता है। जो हमारे सूरज की किरणें हैं वो भी एक ब्लीच के जैसे काम करती हैं फॉर फैब्रिक्स। फिर उसके बाद टर्मरिक और ऑयल की बात करें तो ये फर्स्ट टू कैटेगरीज में क्लीन नहीं होता, बल्कि जब हम इसको धूप में सुखाते हैं तो ये क्लीन हो जाता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं सॉस के बारे में, तो ये आपका फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन के सेकेंड कैटेगरी में क्लीन हो जाता है। फिर हम बात करते हैं ग्रीस के बारे में। ग्रीस आपका सनशाइन में ब्लीच होने से क्लीन हो जाता है। टी की बात करें तो टी के लिए आपको चाहिए बोरेक्स सॉल्यूशन। अगर आपकी किसी भी कपड़े पर चाय का दाग लगा है तो आप बोरेक्स सॉल्यूशन से उसको क्लीन कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं मिल्क के बारे में, तो मिल्क का जो दाग होता है आप पेट्रोल के थ्रू उसको रिमूव कर सकते हैं। जो ब्लड का दाग है वो आप फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से वर्क कर सकते हैं। फिर आपका आता है जो आपकी लीफ होती है, बेटल लीफ होती है, उसके लिए आपको चाहिए होता है potassium permanganate and sodium bi बायफॉस्फेट तो ये आपको ये चाहिए होता है इसके लिए। इसके भी रिजल्ट्स आप देख सकते हैं। रिजल्ट्स में मैंने यहाँ क्लियरली आपको दिखाया हुआ है। यहाँ पर आपका स्टेन नंबर है, आप यहाँ से रिजल्ट्स को देख सकते हैं। आप चेक करके नंबर को और उसके ये रिजल्ट्स आपके आफ्टर वाले हैं, ये बिफोर वाले हैं। ये बिफोर और ये आफ्टर तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारे फाइनली चेंजेस आते हैं। फिर उसके बाद हमारा लास्ट है एक है फ्रूट जूस वाला तो फ्रूट जूस जो है वो फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से क्लीन हो जाता है। मार्कर की बात करें तो आपको इसके लिए इसको, इसके लिए आपको टर्पेंटाइन ऑयल चाहिए होता है, जो तारपीन का तेल होता है, उससे आपका ये रिमूव होता है। फिर आपकी हिना की बात करें, यानी कि मेहंदी की बात करें तो इसको आपको माइल्ड इसको आपको थोड़ी देर के लिए सोक करके रखना पड़ता है फॉर हाफ एन आवर, या फिर आपको सनशाइन ब्लीच देनी होती है, तब ये क्लीन होता है। फिर है उसके बाद हम बात करते हैं बूट पॉलिश अगर आपके फैब्रिक पर लग जाती है तो आप इसे फाइव परसेंट सोप सॉल्यूशन से क्लीन कर सकते हैं। कैंडल या वैक्स की बात करें तो इसको आप नाइफ से हटा सकते हैं या फिर वार्म आयरन के थ्रू, यानी कि अपनी आयरन को गर्म करके उससे हटा सकते हैं, या फिर आप बॉइलिंग वाटर में इसको डाल देंगे तो भी ये आराम से छूट जाता है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट चेंजेस को डिफरेंट मेथड्स के थ्रू, केमिकल्स के थ्रू या फिर फाइव परसेंट सॉल्यूशन के थ्रू रिमूव कर सकते हैं अपने स्टेन्स को, जो washing में यूजफुल होते हैं। इनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन आएंगे तो आप उनको आसानी से कर पाएंगे। I hope ये मेथड आपके लिए सबसे इजी रहा होगा समझने के लिए। तो यहाँ हम लोगों ने textile कंप्लीट कर लिया है, बट आपके सिलेबस में नहीं पूछा गया है। जो कढ़ाई होती है वो ट्रेडिशनल जो हमारी एम्ब्रॉयडरीज हैं वो पर्टिकुलरली किस कौन सी किस स्टेट से आती है या फिर उसकी हिस्ट्री क्या है, तो हम उस पर भी एक वीडियो अपलोड करेंगे। हालांकि ये आपके सिलेबस में नहीं है, अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ, बट हम उसको अपलोड कर देंगे जिससे अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको सॉल्व कर सकें। बाकी आपका जो एक पॉइंट बचा हुआ है, विभिन्न मौसमों में लिबास का चुनाव एवं उनका निर्माण, तो it is very easy topic, इसको मैं कवर नहीं करने वाली हूँ क्योंकि आपको भी पता है कि किस मौसम में आप किस तरीके के फैब्रिक्स को यूटिलाइज करते हैं। विंटर, समर्स, ये सारी चीजें आपको फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही बताई जाती हैं, तो इसमें हम लोग इसमें कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे वीडियो बना के। तो it is a very easy topic, इसको आप खुद से कवर करेंगे, खुद से इसके नोट्स बनाएंगे। नेक्स्ट हम मूव करेंगे अपने एक्सटेंशन एजुकेशन की तरफ। एक्सटेंशन एजुकेशन और साथ में ही हमारा एक एम्ब्रॉयडरी वाला पॉइंट बचा हुआ है, तो ये चीजें हम लोग कवर करेंगे। एक्सटेंशन एजुकेशन में भी ज्यादा कुछ नहीं है, hardly it will take one week अगर हम सिलेबस के अकॉर्डिंग चलें तो, लेकिन अदर देन सिलेबस भी बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो हम उनको भी कवर करेंगे। जैसे डिफरेंट स्कीम्स हैं उनको हम यहाँ पर कवर करेंगे और आपका एक्सटेंशन एजुकेशन में और भी बहुत सारी चीजें आती हैं उनको कवर करते हुए अपने सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। अगर वीडियो समझ आई हो, अच्छी लगी हो, यूटिलाइज आप उसको मतलब आपके लिए यूजफुल हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। शेयर करें अपने सारे ही फ्रेंड सर्कल में, अपने फेसबुक फेसबुक ग्रुप पर, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना ना भूलें। अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो, या फिर आप प्रेज करना चाहते हैं या फिर कोई कमी बताना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। I will be so happy to see your suggestions, your likes और डिसलाइक्स। ये मुझे मोटिवेट करेगा आगे आपके लिए कि क्या मुझे और बेटर आपके लिए प्रेजेंट करना है और क्या आपको प्रोवाइड करना है। Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.